सो, क्या आप सोच रहे हैं कि आप ड्रॉप ले ले जेई और neet की preparation करने के लिए इस साल और नेक्स्ट ईयर आप जेई और neet की तैयारी करिए? आपने क्लास ट्वेल्थ इस साल पास कर ली है, एग्जाम दे दिए हैं, रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, बट आपको लग रहा है कि यार जेई और neet इस साल तो नहीं निकलेगा तो ड्रॉप अभी ले लेते हैं, तो रुक जाइए। सबसे पहली चीज की जो आपकी लाइफ का ये बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन है, because अगर आप ब्रेक लेते हैं अपने एकेडमिक्स में तो आपको उसको जस्टिफाई करना पड़ता है। कंपनीज कई बार पूछती है कि बताइए आपका कुछ एकेडमिक ब्रेक था या नहीं था, तो आपके एक लाइफ टाइम के लिए रह जाता है, ठीक है। तो जब भी आप बड़ी डिसीजन ले रहे हैं, मैं ये कहता हूं कि आप बड़ी डिसीजन कैसे ले सकते हैं। देखिए सबसे बड़ी डिसीजन तो आपकी लाइफ की यही है ना कि ब्रेक लें कि नहीं लें। तो इसको लिखो, लिखो। काफी बच्चे क्या है दिमाग दिमाग में सोचते हैं, अपने पेरेंट्स से बात करते हैं, उनके पेरेंट्स कह रहे हैं, उनके फ्रेंड्स कह रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स आपके फ्रेंड्स हैं, आपके एडवाइजर नहीं हो सकते। वो भी उसी फेज से जा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि उन्होंने पहले से कुछ चीजें देखी हो, उन्होंने पहले कोई देखा हो कि यार इसने ड्रॉप किया था, ये काम किया था, या उस ड्रॉप किया था तो उसके साथ क्या क्या इश्यूज आए थे, उनको नहीं पता रहता। तो फ्रेंड्स आपके एडवाइजर नहीं हो सकते अभी भी और बाद में भी। टीचर से आप अपना पूछो। और हमने इतने सारे स्टूडेंट्स को जब पढ़ाया तो हमें पता है कि drop year में कैसे स्टूडेंट रहता है, कि, किन फेजेस से वो गुजरता है। कई बार तो उनके पेरेंट्स को नहीं पता रहता, जो एक टीचर को पता रहता है कि वो डाउट जब हमसे पूछने के लिए आता है और जो एक फेज से वो गुजर रहा होता है drop year में। तो आपको क्या करना है, उसको पहले चीजें लिखनी है, और लिखनी यह है कि आप क्यों ड्रॉप लेना चाहते हैं, वाई। सबसे पहले तो वाई क्लियर होना चाहिए, because why clear हो जाएगा तो आपका how clear हो जाएगा कि कैसे आप पढ़ेंगे। अब वाई आपका क्लियर है कि वाई कि neet और JEE exam आपको क्यों निकालना है, आपको एडमिशन लेना है, कॉलेज लाइफ में जाना है, और फिर आपको चीजें देखनी है, आपको लाइफ में सक्सेसफुल बनना है। फिर दूसरी चीज, वाई एक बार क्लियर हो गया, फिर आपको देखना है कि हाउ, कि कैसे आप तैयारी करेंगे। अच्छा, क्या आपने, आपको ये वाई तो भाई इस साल भी क्लियर होगा कि आपको neet और JEE निकालना है, तो आपने इस साल क्यों नहीं किया? तो ये हाउ में आपकी डिस्ट्रैक्शन क्या रही, आपको वो सारी डिस्ट्रैक्शंस नोट करनी है कि कौन-कौन सी डिस्ट्रैक्शंस थी जो आपको परेशान करी। कि भाई ऐसा हो सकता था कि रेगुलर स्कूल चल रहे थे तो स्कूल के एग्जाम्स थे तो उसमें आप फोकस कर रहे थे। दूसरा आप ये लिख सकते हैं कि भाई आपकी कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड था, है ना, तो वो आपको बहुत परेशान करता था, हेलो बाबू बात कर लो, थोड़ी देर बात कर लो, बस फोन रखो मत, बात कर लो, उसमें लग गए आप। तो ये आपको देखना है। दूसरी चीज, क्या आप गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के साथ आपने ब्रेकअप कर लिया कि नहीं कर लिया। अच्छा, फिर आपको तीसरी चीज खुद से नोट करनी है कि मैक्सिमम सीटिंग आपकी कितनी रहती थी। देखिए मैं ये कहता हूं कि drop year में पर्सन क्या है, अपने आप को और भी ज्यादा समझता है। जिस तरीके से आपकी मदर ने आपको नौ महीने रखा और आपको एक न्यू बॉर्न बेबी आप बने, इसी तरह मैं मानता हूं कि जो ये आपका एक साल का जो ड्रॉप रहता है ये भी आपको क्या करता है, एक नया जीवन प्रोवाइड करता है। इसमें आपको हाइबरनेट मोड में जाना होता है। तो क्या आप मैक्सिमम सीटिंग कितनी दे सकते हैं? Your success depends upon your tolerance, कि आप कितना टॉलरेट कर सकते हैं, कितना, कितनी देर तक आप बैठ के पढ़ाई कर सकते हैं। तो आपको मैक्सिमम सीटिंग आवर्स अपने देखने हैं और सीटिंग आवर्स के साथ साथ आपको ये देखना है कि आप क्या बिना फ्रेंड्स के बात किए हुए, क्योंकि अगर आप ज्यादा फ्रेंड से बात करते हैं, फ्रेंड सर्कल्स में रहते हैं, तो आपके फ्रेंड आपसे आगे निकल जाएंगे, आप पीछे रह जाएंगे। क्या आप ये चीज देख सकते हो? ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको देखनी है, नोट करनी है, और भी बहुत सारे पॉइंट्स रहते हैं जिनको आपको लिखना है। पर पहले मैं आपको बताता हूं कि लाइफ की सक्सेस साइकिल किस तरीके से काम करती है। भाई सबसे पहली चीज होती है आपके पास पोटेंशियल, कि आपकी पोटेंशियल कितनी है। अब पोटेंशियल कुछ नहीं काम करती, पोटेंशियल तब तक काम नहीं करेगी जब तक कि आप कोई एक्शन नहीं लोगे। जब आप एक्शन करना स्टार्ट करते हो, जब पढ़ना स्टार्ट करते हो, तो फिर क्या आते हैं, फिर रिजल्ट आना स्टार्ट होते हैं। और फिर उन रिजल्ट से आपके क्या बनते हैं, बिलीफ बनते हैं। आप बचपन से लेकर आज तक बहुत सारे काम करते हो और उन कामों पे आपके बिलीफ बने हुए हैं कि आप ये कर सकते हो या आप ये नहीं कर सकते हो। और जब बिलीफ बनते हैं तो फिर आपकी पोटेंशियल और भी ज्यादा एनहेंस होती है कि हाँ यार मैं ये काम कर सकता हूँ, ये ये नहीं कर सकता। और बैक ऑफ द माइंड, हमारे सबकॉन्शियस माइंड में ये क्या होता है, क्रिएट हो जाता है। तो अब आपको सबसे पहले तो ये देखना है कि आपने सबसे बेस्ट रिजल्ट कब दिया था अपने पूरे एकेडमिक्स में, क्लास वन से क्लास ट्वेल्व तक आपने सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस कब प्रोवाइड करी थी। जो आपने बेस्ट परफॉर्मेंस प्रोवाइड करी थी, अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस लिख लो। लिखने से काफी ज्यादा हमें बेनिफिट होता है, क्योंकि सारी चीजें क्या होती है, हंड्रेड परसेंट कंफर्म हो जाती है, यार मैंने ये काम किया है कि नहीं किया है। तो पहले आपको लिखनी है अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस, और बेस्ट परफॉर्मेंस कैसे आप दे पाए, उसमें क्या चीज बेस्ट रही आपकी, क्या चीज आपके लिए वर्क करी और क्या चीज आपके लिए नहीं वर्क करी, ये चीज आपको लिखनी है। इसके बाद आपको क्या करना है, व्हील्स बनाने हैं, सिक्स व्हील्स, छह व्हील्स बनाने हैं। छह व्हील्स क्यों बनाने हैं? बिकॉज देखिए, अगर आप कोई भी एंट्रेंस एग्जाम निकाल रहे हैं तो आपको पता है तीन सब्जेक्ट हमारे पास होते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स या बायो में लेके चलता हूं, इधर भी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में लेके चलता हूं या बायो। इस तरीके से छह व्हील आपको बनाने हैं। तीन व्हील आपके पास इलेवेंथ क्लास के और तीन व्हील आपके पास ट्वेल्थ क्लास के। अब इन तीन व्हील्स में आप जितने टॉपिक्स होते हैं ना, उन टॉपिक्स को लिखो इस तरीके से। जैसे मैं अगर फिजिक्स की बात करूं तो फिजिक्स में आप ऐसे लिख सकते हैं कि इलेवेंथ का अगर मैं बना रहा हूं तो काइनेमेटिक्स जीरो से टेन तक इस तरीके से इसको सर्कल करो। आपका लेवल क्या है? अगर आपका लेवल एट है तो आप एट तक सर्कल कर दो, नाइन है तो नाइन तक सर्कल कर दो। अगर आपको काइनेमेटिक्स बहुत अच्छी आती है तो बहुत अच्छी तरीके से पूरा कर दो, टेन कर दो। अब इस व्हील को देखने के बाद आप ये देखो कि यार ये पहिया चल पाएगा कि नहीं चल पाएगा। और फिर आपके पास एक साल है, एक साल में आप ये छह पहिए जो हैं, सिक्स व्हील्स जो हैं, इसको आप सही कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। अगर आप कर पाएंगे तो आप जा सकते हैं। देखिए डिसीजन लेना मैं बता सकता हूं, डिसीजन क्या आप ले रहे हैं क्या नहीं ले रहे, ये बिल्कुल आपके ऊपर है, प्योरली आपके ऊपर है। बट ऐसा नहीं है कि सिर्फ दो ही एग्जाम हमारे पास होते हैं, जेई और नीट, और यहीं पे लाइफ खत्म हो जाती है जब तक आप इसको देंगे नहीं, जब तक ब्रेक लेते रहेंगे।
ऐसा नहीं होता है। आपको क्या करना है, आपके पास अब तो CUET का एग्जाम है, CUET का एग्जाम है। CUET का अगर मैं एग्जाम कहूं तो CUET का एक ऐसा एग्जाम है जैसे पहले बोर्ड का एग्जाम होता था, तो उसी तरह से अभी CUET का एग्जाम है। CUET में आपको मल्टीपल कोर्सेज मिल रहे हैं, मल्टीपल, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, और अब तक आपने नहीं भरा है तो इसको भर दो, फिल कर दो। इसकी जो लास्ट डेट है, इसकी लास्ट डेट है थर्टीएथ मार्च और 10 बजे तक ही इसका टाइम है, तो थर्टीएथ मार्च इसकी लाइट, लास्ट डेट है, इसको फिल कर दो।